Class 9 की Exercise 3.3 का Question No.2 है हमारे सामने जिसमें हमें दिया है Plot the point X,Y given in the following table on the plane Choose suitable I unit of distance on the axis तो Question में हमें क्या दिया है पहले तो दिया हमें ये table तो table के अदर X और Y की value है तो उसे हमें ये जो ऐसे format है उसमें लिखना है कहां किसमें लिखना है हमें लिखना है इसे partition plane पे तो X होता है हमारा abscessa और Y होता है ordinate X होता है horizontal line और Y होता है vertical line तो क्या करना है पहले हमें क्या दिया है minus 2 और 8 तो पहले क्या लेंगे X axis का क्या लेंगे minus 2 तो minus 2 मैंने इधर लिया और 8 की दर है मेरा तक जाना पड़ेगा तो यह हो जाएगा मेरा minus 2,8 तो इतना ही करना है इसे हमें बस इसमें show करना है तो यह हो जाएगा मेरा point आप इसे point डाल दो तो भी चलेगा minus 2,8 अब देखो minus 1 और 7 दिया है second तो minus 1 और 7 का है देखो यह भी इसमें ही दिया है तो minus 1 से लिएके 7 तो यह हो जाएगा point मेरा minus 1 upon 7 मतलब 7 तो यह इसमें आप चाहो जाएगा जाएगा नहीं चाहिए तो फिल चलेगा अब थर्ड देखो 0 minus 1.25 तो देखो 0 मेरा की दर है 0 तो मेरा हो गया यह x-axis भी हो गया मेरा यह 0 और minus 1.25 तो minus 1 के नीचे थोड़ा चाहो जाएगा minus 1.25 तो लिख देंगे 0, minus 1.25 यह minus है अब देखो दिया है हमें 1 3 x-axis पे 1 और y-axis पे 3 तो 1 से लेके इधर तक 3 हो जाएगा मेरा तो यह हो जाएगा मेरा क्या 1 3 तो इसे आप जाओ तो जाओंड कर देना अब देखो next में क्या दिया है 3-1 यह last one हमें क्या दिया है 3-1 तो 3 positive है और minus 1 negative तो 3-1 इधर हो जाएगा मेरा तो इधर से आप जाओ तो सीदी लाइन कीज़ देना तो यह हो जाएगा कौन सा मेरा point 3-1 तो इतना ही था exercise में हमारे इधर साती question थे तो हमारे पूरी chapter खतम हो गया है पूरा chapter खतम हो गया है अब next chapter में दिखते हैं हमारे जाएगा